दिल्ली में एक ऐसी एतिहासिक इमारत है जिसके नाम पर एक अस्पताल, हवायड़ा, कोलोनी, सडक, सडक की लेन, मार्केट और यहां तक फ्लाई ओवर तक के नाम रखे गए हैं। इसका तालुक उस आदमी के मगबरे से है जो एक जमाने में भारत में बहुत बरभावशाली था। यह है सवदर जंग का मगबरा। यह आप जानते हैं कि कई इतिहासकार इसको दिल्ली में मुगल स्थापत्य के बुझते चेरा की जिलमिलाहट मानते हैं। श्री और बिंदो मार्ग पर जोरबाग मेट्रो सेशन के निकट मौजूद सवदर जंग के मगबरे का निर्मान अठारवी शताब्दी के मध्य में दूसरे अवद नवाब सवदर जंग की याद में किया गया था। ये दिली में सबसे मशूर पर्याटन स्थलों में गिना जाता है। मकबरे के परिसर में मौजूद जंगली महल, मोती महल और बादशाप पसंद एक जमाने में रिहाईशी इमारत हुआ करते थे। अपने सक्रिय दिनों में ये एक इबादत के लिए जगह होने के साथ साथ कई त्योहारों और समारों के आयोजन करने के लिए दुरुस जगह होती थी। ठीक ऐसे ही इस मगबरे से जुड़े कई पहलू हैं। आईए आपको इनके सफर पर ले चलते हैं। कई लोग ये नहीं जानते कि आज जहां पर सवदर जंग का मगबरा मौजूद है। उसके निकट में एक ऐसी घटना घटी थी जिसने दिल्ली के साथ साथ भारत के इतिहास को भी बदला। यहीं पर सत्रा दिसंबर सन तेरा सो अठानवे को मध्य एशियाई शासक तैमूर और आखरी तुगलक सुल्तान नसीर अदिन महमूद शाथ तुगलक के बीच एक घमा सान्युद हुआ। जिसके बाद तैमूर की जीत हुई और दिल्ली में कतल आम और लूट का मनजर देखा गया था। इसके कारण ये शहर लगभग डेड़ शताब्दियों तक काफी वीरान रहा। जिसके बाद लोदियों और मुगलों ने इसकी च्छवी बदले। क्या आप जानते हैं कि सवदर जंग के मगबरे का अवद के रियासत के साथ गहरान आता है। 18 वी शताब्दी में जब मुगल सल्तनत का पतन हो रहा था तब उनके अंतरगत आ रहे कई रियासतों ने अपनी आजादी का ऐलान किया। और इनमें से एक था अवद। सन 1732 में इसने अपनी एलान आजादी करने के बाद मुगलों के साथ रिष्टा कायम रखा। वही सन 1749 में अबुल मनसूर मुहम्मद मुक्रम अली अवद के दूसरे नवाब बने। उन्होंने अपने राज का विस्तार तो किया। और वो मुगल बादशा एहमद शा बहादूर के दमदार वजीर के तोर पर उबरे। जिसके कारण उनको सफदर जंग के खिताब से नवाजा गया। मगर भारत के सबसे प्रभावशाली आदमी होने की बात सफदर जंग को भारी पड़ी। क्योंकि इनके बढ़ते प्रभाव से न सिर्फ इनका मुगलिया दरबार में बहुतों से मनमुटाव हुआ बलकि ये सिलसला एहमद शा तक पहुँच चुका था। नाखुश होकर एहमद शान ने सबस्दर जंग को सन 1753 में अपने दरबार से बरखास्त किया। और उसी वर्ष सबस्दर जंग अपनी रासधानी फैजाबाद में गुजर गए। ये उनके बेटे और अवद के तीसरे नवाब शुजाओ दौला की महरबानी थी जिन्होंने एहमद शार से अपने पिता के लिए एक मगबरा बनाने की इजाज़त हासल की। और यहीं से सबस्दर जंग के मगबरे पर काम शुरू हुआ। इसका निर्माण इस तरह से किया गया था जहांपर सबस्दर जंग के जनम और मृत्यों दिवस के उपलक्ष पर समहारो का आयोजन किया जा सके। सबस्दर जंग का मगबरा मुगलिया सल्तनत के आखरी वर्षों में प्रचलित स्थापत्य शैली में निर्मित एक इमारत है। इसका धाचा रहीम और हुमायों के मगबरे से मेल खाता है जो यहां से काफी नस्दीख है। जो बातें इस दावे का समर्थन करते हैं वो है यहां पर इस्तमाल किये गए लाल बालू पत्थर, संग मरमर और शौकीन पत्थर। दिल्चस्प बात यह है कि शुजाओ दौला ने इसके निर्माण के लिए रहीम के मगबरे से लाल बालू पत्थर और संग मरमर निकल वाये थे। अन्य समानताओं की बात करें तो इन में मुगल चार बाक्षैली, मगबरे का चौकोर दो मंजिला इमारत होना उन में जालियों का इस्तमाल और जल प्रबंदन प्रणाली आदी गिने जाते हैं। सन 1803 में जब अंग्रेजों ने दिल्ली को कबजाया तब पुराना किला, हुमायू का मगबरा और लोदी बागों के साथ साथ सवदर जंग के मगबरे में भी येरोपियों और भारतियों का ताता लगा रहता था। और यहाँ पर उनके कई समारो या महफिले भी सजती थी। हैरत की बात ये है कि 1857 के गदर के दौरान जब दिल्ली में मनजरे जंग कायम था तब इस मगबरे को किसी भी तरका कोई नुकसान नहीं हुआ। अकसर यहाँ पर छोटे मोटे मरमत के काम हुआ करते थे। जिसके कारण मोती महल जैसी इमारतें अंग्रेजों के लिए गेस्ट हाउस के तोर पर इस्तमाल किये जाते थे। सन 1911 में जब दिल्ली भारत में ब्रिटिश राज की राजधानी बनी तब वर्तमान मध्य दिल्ली के कई इमारतों और बागों की स्थिदी को सुधारने पर काम किया जाने लगा। जिसके चलतें भारतिय पुरा तत्व विभाग के तहट आकर सवदर जंग के मगबरे में बड़े पैमाने पर काम किया गया। इस दोरान सन 1920 के दशक में सवदर जंग के मगबरे से सटा हुआ इलाका एक एरपूर्ट बना जिसका नाम भारत के ततकालीन वाइस्ट्रॉय लॉर्ड विलिंगडन पर विलिंगडन एरफील्ड रखा गया। ये भारत के सबसी पुराने हवायड़ों में गिना जाता है और ये लगभग चार दशकों तक दिल्ली का हवायड़ा रहा। इसने दूसरे विश्वयुद और सन 1947 में कश्मीर युद के दोरान काफी हरकत देखी। फिर 1947 में भारत की सुवतंतरता के बाद सब्दर जंग के मकबरे के निकट होने के कारण इसका नाम सब्दर जंग हवायड़ा रखा गया। 1960 के दशक में जब दिल्ली में विमानन गतिविधियों में इजाफा हुआ, तब हवायड़े के इलाके को दिल्ली के दक्षिन में स्थित पालम में स्थानंतरित किया गया। जहां पर आज इंद्रा गांधी अंतराष्चे हवायड़ा मौजूद है। वही सवदर जंग हवायड़ा अब Airport Authority of India का Corporate Headquarter है और ये VVIP और कई विमानन गतिविधियों के लिए भी इस्तमाल किया जाता है। कई हॉलिवुड और भारतिय फिल्मों के साथ साथ Heritage Walk और कला संबंधी कारिक्रम का हिस्सा बन रहा सवदर जंग का मगबरा वास्तु कला के नजरिय से एक अधभुत इमारत है। जो हमें भारतिय इतिहास के एक अंजाने और खुबसूरत पन्ने से रूबरू कराता है। जो हमें जो हमें ल Escape Land जो हमें भारतिय इतिततता है। जो हमें से इतितते हैं जो आप।